हेलो दोस्तों, मेरा नाम अनिल है और एक बार फिर से आपका Anil Farming में स्वागत है एक और नए जानकारी को लेकर। आज हम फिश फिश फार्मिंग, मछली पालन को कैसे शुरू करना है, इस टॉपिक पे बात करेंगे। वीडियो को शुरू करने से पहले हमारे सभी फार्मर भाइयों को नमस्कार और हमारे सभी फार्मर भाइयों से निवेदन है कि चैनल पे बने रहने के लिए चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब कर लें, ऐसे और भी जानकारी पाने के लिए। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। जैसा कि हम सबको अच्छी तरह से पता है कि फ़िश फार्मिंग के लिए मछली तालाब बनाना बहुत ही आवश्यक है, ताकि हम उस तालाब में मछली के बीज बोकर मछली पालन शुरू कर सकें। इसलिए इस तरह के बिजनेस के लिए सबसे महत्वपूर्ण इंफ्रास्ट्रक्चर तालाब, यानी पहले से तालाब का बना हो बना हुआ हो, ध्यान रहे। यदि हम व्यावसायिक मछली पालन शुरू करना चाहते हैं तो इसे बिना तालाब के शुरू नहीं कर सकते। भारत में मछली पालन के लिए किसान पहले से मौजूदा तालाब का इस्तेमाल में ला सकता है या फिर नए तालाब का संरचना भी कर सकता है। और किसानों मौसमी या अस्थाई दोनों में से किसी तरह के तालाब में या काम कर सकता है। मौसमी तालाब वह तालाब होता है जो वर्षा के पानी पर निर्भर करता है, जबकि अस्थाई तालाब किसी ऐसे पानी के स्रोत पर निर्भर करता है जिससे वर्षा के बारह महीनों पानी उपलब्ध रहता है। लेकिन ध्यान रहे, मौसमी तालाबों में केवल ऐसी ही मछली पालन करना चाहिए जो बड़ी तीव्र गति से बढ़ती हो। कहने का तात्पर्य ये है कि हमें ऐसी मछली का पालन करना चाहिए जिसका ग्रोथ बहुत ही जल्दी हो। हमें सभी, हमारे सभी फार्मर भाइयों को एक और ज़रूरी बात का ध्यान रखना चाहिए। मछली के तालाब में बीज इत्यादि डालने से पहले तालाब की अच्छी तरह से जानकारी ले लें। तैयार कहने का मतलब है यानी कि फर्टिलाइज फर्टिलाइज़र इत्यादि से सुनिश्चित कर लें, साफ़ कर लें। इस बात का भी निरीक्षण करना चाहिए कि कहीं तालाब में रिसाव तो नहीं हो रहा है। रिसाव परीक्षण के लिए तालाब में पानी भरकर तीन से चार दिनों के लिए उसे छोड़ देना चाहिए और जब लगे कि तालाब में पानी कम नहीं हुआ है तभी उसमें मछली पालन शुरू करें। आज की इस वीडियो में बस इतना ही। आगे की जानकारी हम नेक्स्ट वीडियो में बात करेंगे, जैसे कि फ़िश फार्मिंग हम तालाब और डैम में भी शुरू कर सकते हैं, फ़िश फार्मिंग तैयार होने में कितना टाइम लगता है और फ़िश की नस्ल के बारे में भी हम आगे की वीडियो में जानेंगे। धन्यवाद।